हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे किचन में बन रहा है चिकन फ्राई, वो भी चूल्हे पर। भाई ठंड का मौसम है और थोड़ा सा मैंने कहा लाओ आग सेकने को भी मिल जाएगी, तो मैंने चूल्हा जला लिया और बना डाला चिकन फ्राई। और ये इतना ज़्यादा लजीज बनता है ना कि ये देख के ही मेरे मुंह में पानी आ रहा है। आपके मुंह में आ रहा है कि नहीं? तो चलिए बनाते हैं इसे। तो यहाँ पर मैंने ली है थाई लेग पीस और वो भी बहुत सारी ली है क्योंकि फैमिली मेरी थोड़ी सी बड़ी है, सब लोग आए हुए भी हैं, तो मैंने चिकन के थाई लेग पीस लिए। तो इसे अब हम धो लेंगे अच्छे से और इसमें लगाएंगे हम कट। तो कट इसलिए लगाते हैं क्योंकि इसमें अच्छे से मसाला अंदर तक चला जाए। तो मैं इसमें बहुत सारे कट लगाने वाली हूँ और ये अच्छे से फ्राई भी हो जाए, अंदर तक ये फ्राई हो जाए। तो इसके हर तरफ से मुझे अच्छे से कट लगा देना है जिससे कि अंदर सारा मसाला चला जाए और हर बाइट में एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तो काफ़ी बड़े पीसेस हैं ये, तो मैं शॉप वाले से कह के लाई थी कि मुझे बड़े पीसेस चाहिए चिकन के, तो उसने बहुत अच्छे से काट दिए। और ये देखिए ये भी पूरा, तो ये देखिए इसमें भी मैं कट लगा लूँगी। और जितने भी पीसेस हैं ना, टोटल मैंने सेवन पीसेस लिए थे, तो सात लोग हैं घर में, तो मैंने सात पीसेस लिए। और इसको हम एक बार फिर से धो लेंगे। अब इसमें जाएंगे कुछ मसाले, जैसे कि जिंजर गार्लिक पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने डाला है दो चम्मच, हरी मिर्च का पेस्ट डाला है दो चम्मच, दही लिया है दो टेबल स्पून, फ्रेश क्रीम डालेंगे, इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है और टेक्सचर भी इसका बहुत अच्छा हो जाता है। साथ ही में इसमें जाएगा सोया सॉस एक चम्मच, पिरी पिरी मसाला आता है, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। चाट मसाले का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो इसमें हम आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे। और साथ ही इसमें जाएगी चिली फ्लेक्स, तो इसमें मिर्च का प्रयोग ना करके मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाला है, साथ में ऑरिगेनो डाला है, बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है इसमें। चिकन मसाला डाल दिया है, वाइट पेपर डाला है आधा चम्मच, गरम मसाला ज़रूरी है बहुत ज़्यादा, और कसूरी मेथी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है कसूरी मेथी का। इसे हाथ से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे ताकि ये और छोटे छोटे पीसेस हो जाए इसके। और इसके बाद सारे मसाले को मिला लेंगे हम अच्छे से ऊपर ही, उसके बाद हम सारे पीसेस में लगाएंगे। तो ये मसाला मैंने मिक्स कर लिया अच्छे से। अब हम इसको पूरे पीसेस जितने भी हैं ना उसमें डालेंगे, लेकिन ऊपर से हम इसको मैरिनेट होने के लिए भी रखेंगे, इसलिए हमने ऊपर से डाल दिया है अब इसमें नींबू। तो एक पूरा नींबू इसमें जाएगा, बहुत अच्छे से इसको मैरिनेट हमें करना है। तो नींबू निकालने के लिए मैं किसी मशीन का यूज़ नहीं करती, मैं हाथ ही का यूज़ कर लेती हूँ। बहुत अच्छे से नींबू भी निचोड़ जाता है पूरा। और बस इसमें हम सारे जितने भी पीसेस हैं ना सब में अच्छे से मसाला हम लगा देंगे। ये देखिए मैंने मसाला सब में अच्छे से लगा दिया है। तो हल्का सा मैंने टेस्ट करके देखा तो मैं इसमें नमक डालना भूल गई थी, तो मैंने इसमें डाल दिया ऊपर से नमक और उसके बाद फिर से इसको अच्छे से मिला दिया। तो एक बार इसको पूरा बनाने से पहले आप इसमें नमक मिर्च का टेस्ट ज़रूर कर लें, हल्का सा ही ज़बान पे रखते ही पता चल जाता है किस चीज़ की कमी है किस चीज़ की नहीं। तो इधर हमने लिए हैं दो अंडे, जिसमें हम इसको अच्छे से डुबोएँगे। तो दो अंडे लिए हैं और उसी के साथ इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक और इसको अच्छे से मुझे फेंट लेना है।
तो ये
बाइंडिंग के लिए होता है, जितने भी मसाले हैं ना वो इसमें बाइंड हो जाएँगे। जब मैं इसमें डिप करूँगी chicken का पीस तो इसमें अच्छे से ये बाइंड हो जाएगा। साथ ही में हम लेंगे एक बड़ा सा बाउल और उसमें हम लेंगे मैदा। तो ऑल पर्पज़ फ्लोर लिया है मैंने तीन बड़े चम्मच इसमें और साथ ही इसमें जाएगा कॉर्नफ्लोर। तो कॉर्नफ्लोर मैंने इसमें डाला है तीन बड़े चम्मच। साथ ही में इसमें जाएगा चिली फ्लेक्स और गैनो, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। चाट मसाला नमक, तो नमक डालना बहुत ही ज़रूरी होता है जिससे कि फ्लेवर बढ़ जाता है हर चीज़ का।
और।
और इसे अब हम करेंगे अच्छे से मिक्स। तो इसी में हम जब अंडे में डालेंगे ना, उसके बाद फिर इसमें हम इसकी कोटिंग देंगे। ये कोटिंग के लिए मैं तैयार कर रही हूँ। तो ये देखिए दो घंटे हो चुके हैं chicken के पीस को मैरिनेट हुए और अब हम इसको इस फ्लोर में डालेंगे और अच्छे से इसको झाड़ लेंगे और इसके बाद इसको हम अंडे में डालेंगे और इसके बाद पूरी तरह से इसको डुबो कर फिर से दोबारा हम इसको फ्लोर में डालेंगे, जिससे कि अच्छे से ये कोटिंग ले लेगा। जैसा कि इसको देख के ही लग रहा है कि बहुत अच्छा सा बनने वाला है और वाकई में ये बहुत अच्छा बनता है। मैंने इसको कई बार बनाया है और जब भी मेरी फैमिली आती है घर में तो मुझे ज़रूर कहती है कि ये सब बनाओ। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसमें कोट कर लिया है और अच्छे से इसको झाड़ लेंगे जिससे इसमें ग्रूव्स बन जाएंगे। ये देखिए, और इसी तरह से मैंने सारे पीस कर लेने हैं। तो एक एक करके मैंने सारे पीस इसमें कर लिए हैं। ये बड़ा सा पीस है लेग का और इसको भी मैं डालूँगी और इसके बाद अंडे में इसको अच्छे से डालूंगी और दोबारा इसको फ्लोर में डालूंगी। तो ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी होता है जिससे कि इसमें ऊपर जो कवरिंग होगी ना वो बहुत अच्छी आएगी, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत अच्छा सा फ्लेवर देगी ये सॉफ्ट सॉफ्ट। तो ये सब करने में ना बहुत ज़्यादा थोड़ी सी गंदगी हो जाती है, लेकिन खाने में इसको बहुत मज़ा आता है। भाई एक एक पीस भी पूरा पूरा मिल जाए ना तो इसमें पेट भर जाता है इंसान का। तो अच्छे से मैंने इसमें कोटिंग कर देनी है और ये देखिए अच्छे से मैंने इसको कोट कर दिया है। इसी तरह से सातों पीस जितने भी थे मैंने सबको अच्छे से कोटिंग कर देनी है और रख देनी है। तो चलते हैं ऊपर की तरफ जहाँ पे मैंने चूल्हा बनाया हुआ है। वहाँ पे मैंने लकड़ी ज़्यादा मिली नहीं मुझे, तो मैंने छोटी मोटी जो भी मिली सब मैंने इसी में डाल दी। और कढ़ाई मेरी चूल्हे की कढ़ाई है और इसमें मैंने डाला है तेल। तो इसको देखेंगे हम गर्म हुआ कि नहीं, अभी गर्म नहीं हुआ है सही से, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। थोड़ा सा ये हो चुका है आधे घंटे बाद और ये देखिए हल्का सा गर्म हो चुका है, जिससे हमारा पीस जो है ना वो बहुत अच्छे से पकेगा। तो ऑयल का टेम्परेचर हमें उतना रखना है जिससे कि ये अच्छे से गल जाए, धीरे धीरे गले और बहुत ज़्यादा भी नहीं रखना है कि ऊपर की जो कोटिंग है ना वो जल जाए, अंदर से ना गले। तो ऐसा टेम्परेचर हमें रखना है, मेंटेन रखना है इस टेम्परेचर को। तो दूसरी जगह भी थी खाली तो मैंने उसमें एक और पीस डाल दिया। और ये देखिए ये धीरे धीरे पक रहा है, इसमें अच्छे से कोटिंग भी चढ़ रही है, ब्राउनिंग आ रही है इसमें बहुत अच्छी सी रेडिश कलर की।
अभी से मेरे मुंह में पानी आ रहा है और ये देखिए धीरे धीरे मैं इसको अच्छे से सेक लूँगी। तो आज धूप नहीं निकली है और जब धूप नहीं निकलती है तब मैं चूल्हे का यूज़ करती हूँ। पहले मैं धूप में भी यूज़ कर लेती थी, लेकिन थोड़े थोड़े दिनों बाद समझ में आया कि स्किन का ख्याल रखना भी बहुत ज़रूरी होता है, इसीलिए मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ। जब हल्की सी धूप या कम धूप होती है, बदली होती है, तभी मैं यूज़ करती हूँ। वैसे भी आजकल सर्दियों का मौसम है और बहुत अच्छा मौसम है। तो ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर इसका आया है, ये कितना ज़्यादा लजीज लग रहा है खाने में, बहुत ज़्यादा लजीज होता है ये। और इसी तरह करते करते एक पकता जा रहा है तो मैं दूसरा निकालती जा रही हूँ। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये देखने में, और ये चटनी के साथ खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो चूल्हे में तो काफ़ी टाइम लग जाता है, धीरे धीरे नीचे से जलाना भी रहता है इसको, लकड़ियाँ लगाते रहना है, कभी ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है, कभी ज़्यादा लकड़ियाँ जल जाती हैं, कभी थोड़ा सा रह जाती हैं। तो ऐसे ही करते करते काफ़ी टाइम लग गया, दो घंटे मुझे लग गए इसको बनाने के लिए धीरे धीरे, लेकिन ये उतना ही ज़्यादा लजीज लग रहा है। और इसे हम खाते हैं हरी चटनी के और अगर आपको ये चटनी के साथ नहीं पसंद है तो आप इसको टमाटो सॉस या मेयोनीज़ के साथ भी खा सकते हैं।
के साथ।
तो हो सके तो मेयोनीज़ थोड़ा सा अवॉइड किया कीजिए, ज़्यादा हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है। तो चटनी के साथ खाइए, बहुत मज़ेदार लगता है ये। तो लास्ट पीस मेरा इसमें जा चुका है, बस ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है।
और
तो इसको मैं ग्रीन चटनी के साथ खाऊंगी और अपनी फैमिली को भी खिलाऊंगी। ये कितना ज़्यादा लजीज लग रहा है, कितना क्रिस्पी, कितना क्रंची। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो जल्दी से कीजिए ना, किस बात का वेट है। और ये देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी है ये, वाओ। तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स, फैमिली, दोस्तों सबके साथ शेयर कीजिए। ऐसे ही अच्छी अच्छी डिशेस मैं आपके लिए लाती रहूँगी। तो खुश रहिए, आबाद रहिए और ज़िंदगी बहुत छोटी है तो हर एक दिन को ऐसे जिए जैसे कल हो ही ना। तो खुश रहिए, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।